एक बार फिर से आप सबका स्वागत है SINGH AUTO ZONE के नए एपिसोड में। दोस्तों, पिछले कई दिनों से कमेंट आ रहे थे कि जो old vehicle स्क्रैपिंग पॉलिसी 2021 2021 के बारे में कोई अपडेट है तो ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो बिल्कुल उससे जुड़े कुछ अपडेट निकल कर आए हैं और हमारे जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर है मिस्टर nitin gadkari, उन्होंने उससे जुड़े काफ़ी पॉइंट्स क्लियर किए हैं। कुछ कमेंट्स के हिसाब से डाउट थे, जो क्वेरीज थी वो भी क्लियर होंगी। इसके अलावा जो ओवरऑल डिटेल है इस स्क्रैपिंग पॉलिसी से जुड़ी, इंपॉर्टेंट रहेगी ओवरऑल वीडियोस। अगर आपके पास जो पुरानी गाड़ी है आप उसको निकालना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके मतलब की है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस old vehicle स्क्रैपिंग पॉलिसी की ज़रूरत क्यों पड़ी। दोस्तों, हम सब जानते हैं, हम अपने आसपास देख भी रहे हैं कि हज़ारों नहीं लाखों में पुराने व्हीकल्स जो बिल्कुल अपनी लास्ट स्टेज पे है वो हमें रोड्स पर दिखते हैं और वो पोल्यूशन भी ज़्यादा करते हैं, हमें दिखाई देता है। लेकिन फिर भी जो भी रीज़न है वो रोड्स पर हैं और ज़्यादा पोल्यूशन कर रहे हैं। सेकंड रीज़न, जो हमारी भारतीय जो ऑटो इंडस्ट्री है वो काफ़ी स्लो डाउन में चल रही है काफ़ी टाइम से, और हम सब जानते हैं कि ये ऑटो इंडस्ट्री एक बहुत बड़ा एक ह्यूज एम्प्लॉयमेंट, रोजगार यहाँ से लोगों को मिलता है। अगर लोग अपने पुराने व्हीकल्स को बेचकर नया खरीदते हैं तो ये ओवरऑल इंडस्ट्री के लिए, जॉब्स के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। और जो भी पुराने व्हीकल्स को स्क्रैप किया जाएगा तो उससे जो plastic, steel, rubber, aluminium etcetera जो भी निकलेगा वो रीयूज़ होगा। जो उसके बाद जो ओवरऑल कॉस्ट है, जब उसी से जब नए व्हीकल्स बनेंगे तो ओवरऑल कॉस्ट में काफ़ी कमी आती है। तो ये कुछ रीज़न ऐसे हैं जिन इनको वजह से इस old vehicle स्क्रैपिंग पॉलिसी को लाया गया है। अभी करंट सिनेरियो में क्या चल रहा है, हम सब जानते हैं कि जो हमारे पर्सनल व्हीकल्स है वो पंद्रह साल के लिए आरसी बनती है, उसके बाद पाँच साल की मैक्सिमम उसको एक्सटेंशन मिल जाती है, यानी कि बीस साल के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। कमर्शियल पंद्रह साल के लिए रहता है मैक्सिमम, लेकिन दिल्ली में तो जो डीजल पर दस साल पर ही कैपिंग लगा दी गई है। अब जानते हैं कि old vehicle स्क्रैपिंग पॉलिसी 2021 2021 में नया क्या है। आप जो भी अपना old vehicle को स्क्रैप करवाते हैं, जो भी आपको सर्टिफिकेट मिलता है, उसके बाद आप नया व्हीकल खरीदने जाते हो, आप उस ऑटो कंपनी को वो सर्टिफिकेट दिखाएंगे तो कंपनी, कार कंपनी या जो भी व्हीकल कंपनी है, अपनी तरफ से आपको फाइव परसेंट की एक्स्ट्रा रिबेट देगी, डिस्काउंट देगी, जो एग्जिस्टिंग डिस्काउंट वगैरह जो भी होगा उसके अलावा। नंबर टू, पुराने व्हीकल्स पर ग्रीन टैक्स लगाया जाएगा, जितना ज़्यादा पोल्यूशन उतना ज़्यादा उस पर टैक्स लगाया जाएगा। नंबर थ्री, <clears throat> सरकार ऑटोमेटेड फिटनेस सेंटर को सेटअप करेगी पीपीपी यानी कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड पर इन ऑटोमेटेड फिटनेस सेंटर्स को सेटअप किया जाएगा। और number four, centre government assist करेगी, यानी प्राइवेट या जो स्टेट गवर्नमेंट जो भी स्क्रैपिंग सेंटर्स बनाए बनाएगी उस पर बिल्कुल असिस्ट किया जाएगा। नंबर फाइव, जो ओवरऑल एक मेन मैं मानता हूँ कि जो एम है इस पॉलिसी का वो है कि जो इंडियन ऑटो इंडस्ट्री है उसको बूस्ट मिले, और इस पॉलिसी को अगर प्रॉपर ये लागू होती है तो कम से कम थर्टी परसेंट का बूस्ट मिलेगा, यानी कि जो प्रेजेंट जो करंट 4.5 4.5 लाख करोड़ की इंडस्ट्री है, वो 10 लाख करोड़ तक आ जाएगी। और वहीं जो हमारा एक्सपोर्ट है, एक्सपोर्ट कंपोनेंट जो कि अभी करंट 1.45 लाख करोड़ का है, वो भी बढ़कर 3 लाख करोड़ तक आ जाएगा। नंबर सिक्स, गवर्नमेंट बूस्ट करना चाहती है नई टेक्नोलॉजीज़ को जिसमें ज़्यादा बेहतर माइलेज भी मिलती है। इसके अलावा वो प्रमोट करना चाहते हैं ग्रीन व्हीकल्स को, ग्रीन माफ़ कीजिए ग्रीन फ्यूल को और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को। जो ओवरऑल जो उनका क्रूड ऑयल का जो आठ लाख करोड़ का खर्चा है क्रूड ऑयल का इंपोर्ट का, उसको भी कट करना चाहते हैं, कम करना चाहती है सरकार। एक और है जो ओल्ड व्हीकल्स हैं जो अभी अल्टरनेट फ्यूल्स पर चल रहे हैं, यानी कि सीएनजी, एथेनॉल, एलपीजी, उनको अभी इस सबसे दूर रखा गया है। और जो ग्रीन टैक्स की यहाँ बात की जा रही है, पोल्यूटेड करने वाले व्हीकल्स पर जो टैक्स लगाने की बात है, मान लीजिए आप उसको फिटनेस टेस्ट करवाने जा, जा जाते हैं, अभी आपके पास वो टाइम बचा है गाड़ी का, लेकिन वो पोल्यूशन ज़्यादा कर रहा, तो आपको पोल्यूशन के हिसाब से 10 से लेकर 25 परसेंट तक का जो रोड टैक्स है, रोड टैक्स का 10 टू 25, 10 से 25 परसेंट तक टैक्स आपको भरना पड़ सकता है, जो कि अच्छा खासा अमाउंट बनता है। तो ये थे ओवरऑल कुछ पॉइंट्स पॉलिसी से रिलेटेड। कोशिश की है सभी पॉइंट्स कवर हो जाए, कुछ मिस हो गया तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, मैं उस पर भी क्लियर करने की कोशिश करूंगा। अपने कमेंट ज़रूर शेयर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।